हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं washing machine ki motor के बारे में। इसमें कंडीशन ये होती है कि इसके जो बुश होते हैं वो बुश कट जाते हैं और जिससे आप यहाँ निशान देख रहे हैं ये लग कर चलती है। मतलब मोटर तो चलती है आपकी, ये लग कर चलेगी और हो सकता है कभी कभी रुक भी जाए। तो इसमें क्या कंडीशन होती है और कैसे इसके बुश आप चेंज कर सकते हैं और सारी डिटेल मैं आपको वीडियो में बताऊंगा और आपको करके भी बताऊंगा। इसका बुश चेंज आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो पूरा देखना है, ध्यान से देखना है, तभी जाकर आपको समझ में आएगा और आप भी अपनी washing machine के मोटर के बुश चेंज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। इसके अलावा कोई भी दिक्कत आपको आती है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल technical Samay. तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बुश मैंने निकाल लिया है और इसका मात्र एक नीचे वाला बुश ही ख़राब था। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें जो बुश निकाला है हमने उसको पहले हम चेक करेंगे। और कंडीशन इसमें ये होती है कि अगर आपकी शाफ्ट सही है, मतलब मोटर की जो ये रोटर में शाफ्ट लगी हुई है ये सही है, तो ही आप बुश चेंज कर सकते हैं। और ये नया वाला बुश है, आप यहाँ देखें ये बिल्कुल फिक्स इसमें आ रहा है। और इसकी एक कंडीशन और है, मैं आगे आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, अगर आपके दोनों बुश कटे हुए हैं और शाफ्ट सही है तो आप चेंज कर सकते हैं, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि इसमें थोड़ा सा टाइट बुश लेकर, अगर हल्की शाफ्ट कटी हुई है थोड़ा सा बुश टाइट लेकर लगा सकते हैं। लेकिन इसमें कंडीशन ये है कि ज़्यादा शाफ्ट कटी है तो ये काम नहीं करेगा। अब हम इसको कैसे चेंज करेंगे, तो आप यहाँ देखें इस तरीके से हम इसमें नमदा लगा देंगे और ये पत्ती लगाएंगे। दोस्तों ये पत्ती लगाएं, ये पत्ती भी सही होनी चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि ये पत्ती में दम नहीं रहता है और मतलब जंग से थोड़ी लूज पड़ जाती है। अगर ये लूज होगी तो भी बुश आपका सक्सेस नहीं होगा। तो आप इसको देखें और इसमें हम ये नया वाला बुश यहाँ पर लगा रहे हैं। तो इसको लगाने के तरीके आपके अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन हमारे पास क्या है कि इसका कोई प्रॉपर ऐसा कोई टूल्स नहीं है जिससे हम इसको लगा सकें। तो इसलिए मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ जिससे आप इसको लगा पाएंगे। तो आपको ये ध्यान रखना है, इस तरीके से ये कर लेना है। उसकी पत्तियां हैं जिनसे ये गोल वाली जो पत्ती है ये रुकेगी, तो इसको आप इस तरीके से प्लास से भी दबा सकते हैं इस तरीके से। और आप किसी की मदद ले लें, अगर आप किसी की मदद लेंगे तो इजीली ये लग जाएगी। अगर आप अकेले लगाएंगे तो थोड़ी परेशानी आपको आ सकती है। तो ये आपकी टाइट लगनी चाहिए और इनको हल्का हल्का सा प्लास से हम दबा देंगे। जब प्लास से ये दब जाएंगी तो उसके बाद आपको ये ऊपर से चोट मारकर दबानी है। मैं अभी आपको दिखाऊंगा किस तरह से दबानी है। तो यहाँ पर पहले हम प्लास से इनको सबको हल्का हल्का सा लगा लेंगे और जो ये पत्ती हल्की सी लॉक हो जाए ताकि ये निकले नहीं। आप यहाँ देख सकते हैं हमें भी काफ़ी इसमें दिक्कत आ रही है, लेकिन इसका कोई प्रॉपर अभी हमारे पास टूल नहीं है। अगर कोई टूल बनेगा तो हम आपको ज़रूर दिखाएंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये हमने लगभग लगा दी है, एक पत्ती बची है, ये थोड़ी सी दिक्कत कर रही है। तो इसमें क्या है, ये भी दिक्कत नहीं करेगी और ये सारी हल्की हल्की सी जब लग जाएंगी तो हमको इसको किस तरीके से लॉक करना है और अच्छे तरीके से मैं आपको दिखाऊंगा बहुत ही ईजिली। तो यहाँ पर हमने ये लगा दिया है। अब हम क्या करेंगे, पेच कस लेंगे बड़ा वाला और उससे पकड़वा, इसको ढक्कन को किसी दूसरे से आप पकड़वा लें और उसके बाद आप क्या करें, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखें ये पेचकस है और इसको हम इस तरीके से करके और हथौड़ी से चोट मार देंगे पेचकस पे तिरछा करके। आप यहाँ देखें, पहले हम इसको लॉक कर देते हैं हल्का सा और ये जब हल्का सा लॉक हो जाएगा प्लास से तो यहाँ पर हम इस पर चोट मारेंगे। दोस्तों ये ध्यान रखना है आपको और ध्यान ये भी रखना है कि अगर बुश सही है और साफ्ट ज़्यादा कटी हुई है तो भी आपको दिक्कत आ सकती है। अधिकतर क्या है कि ये चेंज नहीं होते हैं, मोटर ही चेंज होती है। लेकिन ऐसी कंडीशन है कि बुश एक कटा हुआ है, साफ्ट सही है तो चेंज कर सकते हैं। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आपकी जो मोटर है उसके कवर चेंज कर लें, कवर भी मिल जाते हैं मार्केट में। और यहाँ पर जब ये लग जाएगी और इसके बुश भी मिलते हैं, लेकिन सक्सेस कम होते हैं क्योंकि इनमें लगाने का तरीका होता है और साफ्ट जो होती है साफ्ट को ठोकने में प्रॉब्लम आ सकती है। अगर आप प्रेस मशीन से लगवाते हैं तो बहुत अच्छे तरीके से वो साफ्ट लग जाती है। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको ये ठोकना है सारे तिरछे करके। हाँ, तिरछे करके आप ठोकेंगे तो ये अच्छे से ठुक जाएंगे। आप यहाँ देख सकते हैं ये ठुक गया है और इसी तरीके से हम चारों इनको ठोक देंगे। दोस्तों अगर इसके दोनों बुश ख़राब होते हैं, साफ्ट सही होती है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप कंप्लीट सेट बदलना चाहते हैं तो फिर आपको प्रेस मशीन यूज करनी होगी, क्योंकि हम प्रेस मशीन यूज नहीं करेंगे तो साफ्ट में हल्का सा भी बेंड आ गया तो आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है और इसमें दिक्कत आती ही है अधिकतर, क्योंकि इसमें इतना दिमाग आप लगाएंगे तो उससे अच्छा है कि आप इसमें मोटर ही चेंज कर दें, नई मोटर लगा दें, क्योंकि मोटर भी लगभग पंद्रह सौ रुपये तक की आपको मिल जाती है और बाकी इनकी रेट कम ज़्यादा हो सकती है क्योंकि लोकल का और ओरिजिनल का फ़र्क होता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं इसको हम सेट कर देंगे और सेट करने के बाद फिर हम आपको इसको चला कर दिखाएंगे। इसमें पहले क्या है, रिपीट लगी हुई थी और अब हम इसमें क्या है स्ट्रेट लगाएंगे, बोल्ट लगाएंगे। तो यहाँ पर आप इसको सेट कर दें और सेट करने के बाद आप जब यहाँ पर चेक करेंगे तो आपको ये बिल्कुल फ्री घूमनी चाहिए और दोनों तरफ घूमनी चाहिए। आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर हमने इसको सेट कर दिया है और पहले आप इसके बुश को थोड़ा सा मतलब सेंटर में कर लीजिए, उसके बाद बिठाएंगे तो आसानी से बैठ जाएगी। कई बार हम ऐसा करते हैं नीचे वाला बुश तिरछा होता है तो हम इसको बैठाते हैं तो ये बैठती नहीं है। तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर हमने इसको ये इस तरीके से लगा दिया है। अब हम इसको हल्की सी चोट मारेंगे और घुमा के देखेंगे फ्री घूम रही मोटर और अब इसमें स्ट्रेट कस देंगे।
स्टेट कसने के बाद आपको क्या करना है कि इसमें मतलब इसका अर्थिंग वगैरह सारी चीज़ चेक कर लेनी है और फिर हम इसको चला कर भी देखेंगे। अगर चलाने पर दोनों तरफ बिल्कुल साइलेंट घूम रही है तो मोटर आपकी ओके हो चुकी है, और अगर आवाज़ करती है तो फिर आपको इसमें मतलब प्रॉब्लम आ सकती है। और मोटर आपकी सीरीज़ में चलनी चाहिए दोनों साइड में, अगर सीरीज़ में नहीं चलेगी तो भी मोटर में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पर हमने स्टेट लगाए इस तरीके से, चार स्टेट नए लगाए, नए बोल्ट लगे और पहले इसमें रिपीट थी, रिपीट हमने निकाल दी। अगर रिपीट सही निकल जाती है तो उसको भी आप लगा सकते हैं, लेकिन बोल्ट सही है क्योंकि दोबारा जब आप खोलेंगे तो आपको कोई परेशानी इसमें नहीं आएगी। तो यहाँ पर हम स्टेट को टाइट कस देंगे और टाइट कसने के बाद फिर इसको चला कर देखेंगे। दोस्तों चलाने के लिए इसमें आप छः का या आठ का कैपेसिटर से चेक कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो, क्योंकि मशीन में ही हम अधिकतर उसको कैपेसिटर को छोड़ आते हैं। अगर आपके पास अलग से है तो आप उससे चेक कर सकते हैं, या फिर आठ का या छः एम एफ डी का कैपेसिटर से चेक करने के लिए आप उसमें लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कनेक्शन हमने इसके कर दिए हैं और अब हम आपको चेक करके इसको दिखाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम इसको पहले सीरीज में चेक करेंगे और ये मोटर हमारी फ्री है और आप यहाँ देख सकते हैं पहले हम सीरीज में करेंगे फिर डायरेक्ट करेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं हम सीरीज लगा रहे हैं, सीरीज हमारी चालू हो गई है और ये एक साइड चल रही है और ये दूसरी साइड भी चल रही है। तो इसका मतलब हमारी मोटर ओके है। अब हम इसको डायरेक्ट भी चला कर देखेंगे, डायरेक्ट भी ये मोटर आपकी चल रही है। तो इस तरीके से आप इसके बुश ख़राब हैं तो बुश को चेंज कर सकते हैं और कुछ जो सावधानी मैंने आपको बताई उसको बरत सकते हैं। दोस्तों अगर आपकी मोटर मतलब वाइंडिंग में प्रॉब्लम है और बुश भी ख़राब है तो फिर आप उसमें दिमाग बिल्कुल ना लगाएं, मोटर चेंज कर दें, उसमें ही फ़ायदा है, क्योंकि काफ़ी खर्चा आ जाता है और फिर भी कोई सॉल्यूशन मतलब पक्का नहीं है कि मोटर एग्जैक्ट ओके हो जाए। तो ये मोटर आपको मतलब कंपनी के हिसाब से मिल जाती हैं हज़ार पंद्रह सौ रुपये की। तो इस तरीके से आप अपनी मोटर को सही कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपने देखा मैंने आपको washing machine की जो मोटर का बुश होता है वो चेंज करके दिखाया। अगर आपको चेंज करना है तो आप इस तरीके से चेंज कर सकते हैं, लेकिन इसकी अगर बुश शाफ्ट दोनों ख़राब हैं तो आपको दिक्कत आ सकती है। अधिकतर क्या होती है कि इसके बुश सक्सेस नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी अगर ऐसी कंडीशन है कि शाफ्ट आपकी सही है बुश ख़राब है तो आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी आपको कुछ सावधानी बरतनी है जो मैंने वीडियो में आपको बता दी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।